का कि एंडियर नियो출 वा चीष तो तो आज हम लोग अब स्टार्ट करने वाले हमारा शेकंड एयर में थर्ड पोनि कि डेट्श retrouve जो हमारा सब स्वर्वेइंग सबसे जादा important है plus हमारा जो surveying subject है ये बहुत जादा interesting subject भी है तो इसलिए हमें surveying पड़ने में मज़ा भी आने वाला है जो मैं surveying पड़ाने वाला हूँ ये मैं third semester के students के लिए पड़ा रहा हूँ और जोकी सारी universities हमारे इंडिया में उसके लिए ये applicable है चुकि मुझे syllabus का एक reference चाहिए कोई सी university इसलिए मैं एक university RGBV University का syllabus as a reference ले रहा हूँ ठीक है चलिए तो हम अगर subject start करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या करना है सबसे पहले हमें उसका syllabus उठा के देखना है ठीक है तो हमारे पास surveying में 5 unit से ठीक है चलिए अब इसके बाद में हमें क्या देखना है इसके बाद में हमें देखना है इसके previous year papers previous year question papers ठीक है तो जब आप previous year question papers के थूँ जाएंगे तो आपको इसमें दिखेगा कि इसमें जो है दोनों तरीके के question पुछे जाते हैं theoretical questions भी पुछे जाते हैं और numerical questions भी पुछे जाते हैं लेकिन theoretical type of question थोड़े जादा पुछे जाते हैं एस compared to numerical ठीक है तो हमें जो subject तेयार करना है वो theoretical plus numerical type of में तेयार करना है ठीक है तो चलिए फिर next class से हम लोग start करेंगे first unit surveying की पुछे जादा पुछे जाते हैं